Hello guys, welcome back to my another video. आज हम देखेंगे washing soda. ये क्लास टेन का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, washing soda के बारे में पढ़ेंगे। इसका जो फार्मूला होता है N A two C O three ten H two O, ठीक है, यानी कि टेन मॉलिक्यूल ऑफ वाटर, ठीक है। N A two C O three में टेन मॉलिक्यूल ऑफ वाटर, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, washing soda बोलते हैं। Washing soda हम लोग का डे टू डे लाइफ में बहुत यूजेज में आते हैं। चलिए आप देखते हैं washing soda है होता क्या। Washing soda is a sodium carbonate dehydrated, de, sorry decahydrate. Deca का मतलब, डेका का मतलब क्या होता है, टेन होता है, ठीक है। डेका हाइड्रेट, हाइड्रेट का मतलब क्या होता है, वाटर, ठीक, ten water molecule, N A two C O three dot ten H two O, ठीक। अब देखते हैं anhydrate, anhydrous sodium carbonate N A two C O three is called soda ash. जो N A two C C O three है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सोडा ऐश के नाम से जानते हैं, ठीक है। Manufacture of washing soda by Solvay process और अमोनिया सोडा प्रोसेस। देखिए सॉल्वरी प्रोसेस क्या होता है, एक प्रोसेस होता है जिसमें हम लोग किसको, ammonia sorry washing soda produce करते हैं। क्या करते हैं, washing soda प्रोड्यूस करते हैं। ओके, चलिए आप देखते हैं प्रिंसिपल और थ्योरी देखते हैं। अब देखेंगे हम लोग क्या, principle and theory. When carbon dioxide is pass through ammoniacal brine solution, ठीक है, ब्राइन सॉल्यूशन। अब मैं आगे चल के इसमें बताऊंगा ब्राइन सॉल्यूशन होता क्या है, ठीक। 28% percent of N A C L in water, मतलब अट्ठाईस प्रतिशत एन ए सी एल कहाँ रहेगा, वाटर में रहेगा, और insoluble sodium bicarbonate is produce. ये तो आपको समझ में नहीं आएगा, मगर ये समझ में आ जाएगा, किससे रिएक्शन समझ में आ जाएगा। देखिए N A C L plus N H three plus H two O, इसको क्या बोलते हैं, अमोनिकल ब्राइन सॉल्यूशन, ठीक है। अमोनिकल ब्राइन सॉल्यूशन क्या है, पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन का नाम है N A C L plus S N H three plus H two O. फिर सी ओ टू, इस जब ये चारों मिलाएंगे रिएक्ट करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, सोडियम बाइकार्बोनेट मिलेगा, जो कि इनसॉल्युबल होता है किस में, वाटर में। वाटर में इनसॉल्युबल होता है, वाटर का जो बीकर में ये प्रेसिपिटेट बन के यहाँ जमा हो जाता है। अब plus N H four C C L मुझे बाय प्रोडक्ट के रूप में मिलता है, ठीक है। The precipitate of sodium hydrogen carbonate N A H C O three is separated by filtration and heated strongly to get sodium carbonate. जब, जब बहुत स्ट्रांगली हीट करेंगे N A sodium hydrogen carbonate को, तब हमको क्या मिलेगा, सोडियम कार्बोनेट। क्या मिलेगा, सोडियम कार्बोनेट मिलेगा। Okay, plus H two O plus C O two.
plus C O two, ठीक है। Sodium carbonate so obtained is recrystallize from water to get sodium carbonate washing soda N A two C O three dot ten H two O. मतलब कि सोडियम कार्बोनेट, अ, फिर से रिक्रिस्टल होके फिर से वाटर से जब रिक्रिस्टल होगा तो फिर से वो सोडियम डेका, डेकाहाइड्रेट के रूप में वो ऑब्टेंड हो जाएगा, मिल जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं रॉ मटेरियल क्या क्या यूज़ होता है। Material, raw material required for manufacturing of soda, so, so, sorry, so washing soda, washing soda. देखिए इसमें यूज़ होता है N A C, N A C L, जिसको सोडियम क्लोराइड के नाम से जाना जाता है, limestone C A C O three for carbon dioxide, ठीक, अमोनिया गैस, ये हमारा रॉ मटेरियल है। आप देख सकते हैं सोडियम कार्बोनेट का क्रिस्टल ऐसा लगता है देखने में, ठीक। N A two C O three का फॉर्मूला, ये स्ट्रक्चरल फार्मूला है, ठीक है, ये आप देख लो, ठीक है। और N H four C L, ठीक है, अमोनियम क्लोराइड, देखिए ये नमक के जैसा लगता है देखने में, ओके। अब अब इसका जो मेन पार्ट है हम लोग प्रोसेस पढ़ेंगे, प्रोसेस क्या है, इसका प्रोसेस होता है, ओके। देखिए पहला जो हमारा प्रोसेस है saturation of brine with ammonia, जिसको हम लोग अमोनिया ऑब्जर्वर बोलते हैं, ठीक है। ब्राइन, ब्राइन मतलब क्या होता है, cold and concentration concentrated aqueous solution of sodium chloride, ठीक है। ब्राइन ये होता है, मैंने अभी ब्राइन का फॉर्मूला दिखाया। अब इसका देखिए जो cold and concentrated aqueous solution, जो अभी जो मैंने ब्राइन दिखा अमोनिकल ब्राइन था, ठीक है, ये sodium chloride is saturated by passing through ammonia through it in is called ammonia absorber, okay. क्या बोलते हैं उसको, अमोनिया ऑब्जर्वर बोलते हैं। इसका मैं डायग्राम आगे चल के दिखाऊंगा कि इसका कंप्लीट डायग्राम कैसा है, ठीक है। एक है कार्बन, कार्बोनेटेशन टावर, ठीक, ये जो प्रोसेस होता है उसमें एक टावर टाइप का काम करता है। देखिए इसको क्या बोलते हैं, the ammoniacal brine solution is fed from the top of the tower. कहाँ, टावर का जो टॉप में होता है उसको क्या बोलते हैं, कार्बन, कार्बोनेशन टावर, टावर, ठीक है। इसका जो फार्मूला है एन एच, ये देखिए ये हमारा ब्राइन सॉल्यूशन है, क्या है, ब्राइन है, ठीक, प्लस सी ओ टू क्या मिला, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ठीक है, जो इनसॉल्युबल है, जो प्रेसिपिटेट बनता है वाटर में, प्लस बाइप्रोडक्ट क्या मिला, अमोनियम क्लोराइड, ठीक है। इसको इक्वेशन हम वन मान लिए, ठीक। जब इसको इक्वेशन वन मान लिए तो तीसरा नंबर में जो हमारा आता है lime kiln, the carbon dioxide use in a reaction one, जो कार्बन डाइऑक्साइड जो रिएक्शन वन में यूज हुआ है obtained by heating limestone, क्या कैसे मिला है, लाइम स्टोन को जब हीट किए तब मिला C A C O three to about कितना, बारह सौ केल्विन इन लाइम किल, कहाँ पे, लाइम किल में, ठीक है। बारह सौ केल्विन में जब हीट करेंगे तो ये हमको सी ओ टू मिलेगा जब लाइम स्टोन को। तो देखिए सी ए सी ओ थ्री जब हीट किए तो सी ओ कैल्शियम ऑक्साइड जो क्विक लाइम जिसके नाम से हम लोग जानते हैं, और सी ओ टू हमको कार्बन डाइऑक्साइड मिला, ठीक। Quick lime obtained in above reaction is dissolve in water to form calcium hydroxide, जिसको सेक लाइम के नाम से जानते हैं। जब क्विक लाइम को हम लोग डिजॉल्व करेंगे, इसमें वाटर में जब डिजॉल्व करेंगे तो वो कैल्शियम हाइड्रोजन, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है, जिसको बोलते हैं सेक लाइम, ठीक है। Calcium oxide plus H two O क्या मिला, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक, कैल्शियम, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जिसको सेक लाइम, इसको, इसको इक्वेशन हम लोग थ्री ले लिए। अब देखते हैं जहाँ पे अमोनिया रिकवर करता है, जहाँ पे अमोनिया रिकवर करता है, ठीक है, ammonia recover tower, the slaked lime is then, the slaked lime is then boiled with ammonia chloride, ठीक, अमोनिया क्लोराइड के साथ N H four C L के साथ जब ये बॉइल्ड होता है टू लिबरेट अमोनिया, ठीक, एन एच थ्री लिबरेट करता है in a tower known as ammonia recovery tower, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, अमोनिया रिकवरी टावर बोलते हैं। जैसे इसका फॉर्मूला देखिए, इसका रिएक्शन देखिए, जब से सेक लाइम को जब रिएक्ट करेंगे अमोनिया क्लोराइड के साथ और उसको हीट देंगे तो कैल्शियम क्लोराइड बनेगा और अमोनिया, देखिए यही अमोनिया, अमोनिया रिकवर होता है यहीं पे, यही अमोनिया प्लस वाटर, ठीक, इसको इक्वेशन फोर मान लिए, ठीक है। फिर देखिए ammonia recycle for the use of ammoniation tower, sodium chloride and limestone are only the material consume in a process. जो कोई इस प्रोसेस में कौन कंज्यूम होता है, सोडियम क्लोराइड और लाइमस्टोन, ठीक है। CO during this process calcium chloride is produce as a by product. क्या कैल्शियम क्लोराइड क्या कैसे है, कैल्शियम क्लोराइड क्या बाई प्रोडक्ट में प्रोड्यूस होता है, ओके। अब देखते हैं फिल्ट्रेशन, फिल्ट्रेशन मेथड इसमें sodium hydrogen carbonate in step one is sparingly soluble in water, ठीक है, हल्का हल्का सॉल्युबल है। It is filtration with the help of rotary vacuum, ठीक है। जब इसका डायग्राम देखोगे तो वहाँ पे दिख जाएगा रोटरी वैक्यूम किसको बोलते हैं, ठीक है। The filter containing ammonia chloride is pump to ammonia recovery tower to getting ammonia. क्या, क्या फिल्ट्रेशन करता है अमोनिया को पाने के लिए, ठीक। छठा नंबर है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ठीक, it is heated strongly cliquened in kiln to form sodium carbonate, ठीक है। सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को जगह अगर हीट करते हैं तो सोडियम कार्बोनेट मिलता है, ठीक, सी ओ टू मिलता है और वाटर मिलता है, ठीक है। जो सोडियम कार्बोनेट को जब इसमें वाटर में मिलाएँगे तो washing soda हम लोग को मिल जाएगा। ये, ये यही वाला सोडियम कार्बोनेट जब इसको टेन एच टू मतलब दस मॉलिक्यूल ऑफ वाटर में जब हीट करेंगे तो कंप्लीट हमारा जो हमको चाहिए था वो पूरा N A two C O three dot ten H two O मिल जाता है। तो आप इसको स्किप कर सकते हो इन केस में अगर आपको सारा रिएक्शन समझ में आया, जो भी सोडियम हाइड्रोजन का इतना लंबा प्रोसेस में आपको नहीं जाना, सीधा डायरेक्ट रिएक्शन लिख के आपको equation by equation, equation by equation आपको आगे बढ़ना है। ये देखिए इसका डायग्राम है, पूरा कंप्लीट डायग्राम सॉल्वरी प्रोसेस का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत मोस्टली एग्जाम में पूछता ही पूछता है, ठीक है। देखिए लाइम के लिए यहाँ पे है, अमोनिया ऑब्जर्वर यहाँ है, ब्राइन यहाँ से हम लोग डालें, ठीक है। फिल्टर, फिल्टर यहाँ पे हुआ, अमोनिकल ब्राइन यहाँ पे है, ये टावर देखिए, ठीक है, फिल्टर यहाँ पे हो रहा है, यहाँ रिकवरी टावर है अमोनिया का, ठीक है।
ये पूरा कंप्लीट आपका डायग्राम है। अब आगे चलते हैं इसका प्रॉपर्टी पे। Washing soda is a transparent crystalline solid. Molecule is washing soda contain the ten molecule of water. अभी मैंने बताया डेकाहाइड्रेट होता है, ठीक। When a crystal of washing soda are left open in a air then loss of nine molecule of water of crystal to form monohydrate, ठीक। पहले जब नाइन नाइन क्रिस्टल लॉस कर देता है, जिसको हम लोग बोलते हैं कि monohydrate, this process known as efflorescence, this is washing soda is is fluorescent, ठीक है। देखिए यहाँ पे दिखा दिखा गया है, टेन मॉलिक्यूल ऑफ वाटर इसमें है, एक्सपोजर टू एयर किए तो क्या एक नाइन मॉलिक्यूल ऑफ वाटर उड़ गया और एक मॉलिक्यूल ऑफ वाटर जिसको मोनोहाइड्रेट के नाम से जाने, देखिए बाई बाई प्रोडक्ट में nine water, nine molecule of water है। The monohydrate become completely anhydrous and change to boil the powder known as soda ash. बाकी चेंज हो जाता है किसमें, सोडा ऐश में। फिर N A two C O three sodium carbonate water का ये देखिए रिवर्सिबल का साइन हमने बताया, देखिए ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, ठीक है, और सॉरी ये स्ट्रॉन्ग बेस है, वही ना, स्ट्रॉन्ग बेस, फिर ये वीक एसिड, ठीक है, वीक एसिड डब्ल्यू ए, ठीक है, स्ट्रॉन्ग बेस। देखिए जब ये सोडियम कार्बोनेट जो वाटर में डालेंगे रिवर्सिबल सर, ये हमको मिलेगा क्या, strong acid, sorry strong base और स्ट्रॉन्ग वीक एसिड, ठीक है। Due to presence of strong base, किसका प्रेजेंस में, स्ट्रॉन्ग बेस के प्रेजेंस में the solution is basic in nature, ठीक है, पूरा सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, बेसिक इन नेचर हो जाएगा, ठीक है। अभी देखते हैं इसका यूजेस, ठीक, क्या देखेंगे इसका यूजेस देखें। It is use in manufacture of sodium carb compound, borax, caustic soda etcetera. It is use softening hard water, क्या सॉफ्टिंग जो, जो कि सप्लाई वाटर जहाँ से आता है तो उसका वहाँ पे washing soda यूज़ किया जाता है, रिमूविंग परमानेंट हार्डनेस, ठीक है। It is use as a manufacture of glass, soap, paper industry. It is use in laundry, ठीक है, जो कपड़ा वपड़ा धोने में हार्डनेस ऑफ वाटर यूज़ करने में काम आता है, ठीक है। It is use in cleansing agent, ठीक है, क्लीनिंग एजेंट में। It is use in laboratory reagent, ठीक है, लेबोरेटरी में भी यूज आता है। Washing soda और N A two washing soda और N A two C O three dot ten H two is a basic salt, क्या है, basic salt, and it is aqueous solution, is alkaline in nature, मतलब बेसिक, बेसिक है, ठीक है, अल्कलाइन नेचर मतलब basic nature due to hydrolysis, किसके कारण, हाइड्रोलाइसिस के कारण, हाइड्रोलाइसिस जो टेन एच टू है, ओके। आज के लिए इतना ही दोस्तों, आ, कोई परेशानी हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं, कहीं भी दिक्कत हो तो प्लीज़ बताएं। आप मिलते हैं अगले video में। Thank you very much. Channel पर नए हैं तो लाइक से subscribe करें। चलिए धन्यवाद।